लेकिन अल्पसंख्यकों के बीच बीच में जो भ्रम फैलाया जा रहा है, जो बातें कही जा रही हैं कि अगर इनकी तीसरी बार सरकार आ गई तो संविधान खत्म कर देंगे, आ, जो आ, लोगों को आरक्षण मिल रहा है वो खत्म कर देंगे, उसको कैसे देखते हैं?
मैं तेईस साल से हेड ऑफ the government हूं। ये झूठे बयानबाजी करने वाले लोग आज तक एक भी मुद्दे पर निर्णायक नहीं बन पाए हैं, न ही कोर्ट से जजमेंट ले पाए हैं। उनकी हिंदू मुसलमान की राजनीति को मैं एक्सपोज कर रहा हूं, उनकी वोट बैंक की राजनीति को मैं खुल करके एक्सपोज करता हूं। मैं मानता हूं हमने हिंदुस्तान को टुकड़ों में नहीं देखना चाहिए, हमें हिंदुस्तान एक है उसी रूप में देखना चाहिए और उसी रूप में हमने आगे बढ़ना चाहिए।
प्रधानमंत्री जी, आप मुंबई में हैं, उद्धव ठाकरे की उद्धव ठाकरे और शरद पवार दोनों की पार्टियों ने कांग्रेस के साथ मिलकर एक गठबंधन बनाया है, क्या आपको लगता है कि वो चुनौती आपको दे पाएंगे? और दूसरी, उन्होंने एक बात और कही है कि भारतीय जनता पार्टी ने उनकी पार्टियां चोरी कर ली है।
पहली बात है, ये नकली शिवसेना है, ये नकली एन सी पी है। शिवसेना एन सी पी दोनों आज एन डी ए के गठबंधन के हिस्से हैं। दूसरी बात है कि ऐसे कैसे लोग हैं कि कोई उनकी पार्टी चोरी जाए और सोते रहे, तो ऐसे लोगों को तो एक वोट नहीं देना चाहिए। जिनमें अपनी पार्टी को संभालने का ताकत नहीं है वो देश क्या संभालेंगे? कोई आकर के उनकी पार्टी जो रोते रहते हैं, आंसू बहाते हैं, इनके प्रति तो देश को नफरत है। ये ऐसे कैसे? बाला साहब जी का परिवारजन ऐसे हो सकते हैं? अरे वो तो मर्द के बच्चे होने चाहिए। किसकी ताकत है कि वो कुछ ले जाए? इसका मतलब कुछ गड़बड़ उनके अंदर है, उनके पारिवारिक झगड़े हैं, उसका ये परिणाम है।
प्रधानमंत्री जी, अंतिम सवाल, क्या आपको लगता है कि महाराष्ट्र हो, चाहे वो बिहार हो, या जहां पर इंडी गठबंधन मजबूती से चुनाव लड़ रहा है, आपको चुनौती दे पा रहा है, आपकी पार्टी को चुनौती दे पा रहा है, और दो हज़ार चौबीस में चार जून को कैसा रिजल्ट देखते हैं?
भारतीय जनता पार्टी को और एनडीए अलायंस को देश की जनता ने चार सौ पार कराने का फैसला कर लिया है। हिंदुस्तान में मैं जहां जहां गया हूं, बच्चा बच्चा चार सौ पार के मूड में है और इसलिए मुझे उसके लिए दिमाग खपाने की जरूरत नहीं है। चार जून को आप भी उस उत्सव और उमंग में जुड़ जाएंगे।
धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी थे जो इस समय मुंबई में रोड शो कर रहे हैं, उनके साथ राज्य के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री भी हैं। और देखिए ये हुजूम देखिए, लोगों का उत्साह देखिए कि लोग लगातार प्रधानमंत्री जी का अभिवादन कर रहे हैं, चीयर कर रहे हैं। और कोई भी पिछले कई घंटों से यहाँ पे देखिए जो महिलाएं खड़ी हैं, लोग खड़े हैं, वो झुकने का, हटने का नाम नहीं ले रहे और सब के सब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक नजर देख लेना चाहते हैं। कैमरामैन धर्मेंद्र पांडे के साथ Neeraj Pandey, A B P news, Mumbai.
A B P news आपको रखे आगे।